Hello everyone, welcome to our channel Everyday Life. आज की हमारी रोचक और उपयोगी जानकारी है difference between syrup and sauce. तो चलिए शुरू करते हैं। आज सबसे पहले ये Syrup. यहाँ हमने उदाहरण के लिए चॉकलेट Syrup लिया हुआ है। Syrup कम गाढ़ा तरल जिसे आसानी से पलटा या पोर किया जा सकता है होता है। इसमें अनेकों स्वाद और फ्लेवर पाए जाते हैं। इसका उपयोग मुख्यतः पेय पदार्थों यानी ड्रिंक्स में स्वाद और मिठास देने के लिए किया जाता है। ड्रिंक्स के अतिरिक्त मीठे पकवानों यानी डिजर्ट्स में भी इसका उपयोग किया जाता है। आज दूसरा है ये Sauce. यहाँ हमने उदाहरण के लिए ये चिली Sauce लिया हुआ है, जहाँ पश्चिम में Sauce अपने गाढ़े रूप में पाई जाती है जिसको आसानी से पोर नहीं किया जा सकता। वहीं एशियाई देशों में यह Syrup की तरह पतली होती है जिसे आसानी से पोर किया जा सकता है। पश्चिमी देशों में Sauce का अक्सर वही रूप होता है जो हमारे यहाँ की करी या ग्रेवी का, जैसे फ्रांस की ये पांच प्रचलित Sauce. Sauce अक्सर नमकीन होती है। Sauce का उपयोग पश्चिमी देशों में मुख्य भोजन यानी मेन कोर्स को बनाने में होता है, जबकि एशियाई देशों में Sauce का उपयोग भोजन का स्वाद बढ़ाने के लिए किया जाता है। आप देखेंगे पूरे एशिया भर में soy sauce, oyster sauce, hoisin sauce इत्यादि काफी प्रचलित हैं, जबकि भारत में Sauce सब का उपयोग चटनी के पर्याय के रूप में होता है। जैसे ये हरी मिर्चियों से बनी Sauce ग्रीन चिली Sauce कहलाती है। Syrup और Sauce दोनों ही साधारण शब्द या जेनरिक टर्म्स हैं। इनके अनेकों स्वाद या फ्लेवर्स होते हैं जिनको इनका नाम इसमें मिली सामग्रियों के कारण मिला है। अक्सर Syrup और Sauce दोनों शब्दों का उपयोग एक दूसरे से अदल बदल या इंटरचेंज कर लिया जाता है। Syrup का स्वाद हमेशा मीठा है, जबकि Sauce नमकीन, खट्टी मीठी और मीठी भी हो सकती है। और हम आशा करते हैं आज की हमारी Syrup और Sauce की यह झलक आपकी Everyday Life में ज़रूर उपयोगी रहेगी। Thanks for watching and keep enjoying our everyday life.